बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं afia's kitchen। आज मेरे किचन में बना चिकन आलू का सालन। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही मज़ेदार सा चिकन आलू का सालन की रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। रेसिपी आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है, तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह के साथ सबसे पहले डालेंगे कढ़ाई में थ्री फोर कप ऑयल, एक कप से थोड़ा सा कम लिया मैंने। अब इसको हल्का सा गर्म करने के बाद मैंने शामिल किया इसमें तीन मीडियम साइज़ के प्याज मेरे पास रफली चॉप करके ये शामिल कर दिए। ये देखिए चले गए। अब हाई फ्लेम पे इसको लाइट गोल्डन सा कलर आने तक फ्राई करेंगे। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो ये देखिए कितने अच्छे से प्याज हमारे लाइट गोल्डन से हो गए हैं। अब इसमें मैंने सात सौ पचास ग्राम चिकन शामिल कर दिए। ये देखिए चली गई। अब हाई फ्लेम पे इसको इतना भूनेंगे कि चिकन का सारा पानी खुश्क हो जाए। ये देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी से चिकन हमारी भुन गई है। अब डेढ़ टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे, जिसमें मैंने तीन से चार छोटी वाली हरी मिर्चें लेके साथ ही पीस ली थी। तो ये डालने के बाद एक मिनट के लिए इसे अच्छी तरह भून लिया। ये देखें ये भुन गई अच्छे से। अब मैं इसमें शामिल करूँगी मसाले कुछ, जिसमें one tablespoon red chilli powder जाएगा, डेढ़ टीस्पून पिसा धनिया जाएगा इसमें, आधा चाय का चम्मच इसमें हल्दी शामिल करेंगे, डेढ़ चाय का चम्मच जाएगा इसमें नमक। ये डालने के साथ ही मैं डालूँगी दो से तीन टेबल स्पून पानी। ये चला गया। अब इसको अच्छी तरह भूनेंगे किसी डेढ़ मिनट के लिए, ताकि मसाले, पानी इसलिए डाला ताकि मसाले जले ना, और मीडियम फ्लेम पर एक डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे इसे। तो ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से भुनता जा रहा है हमारा चिकन। तो अब इसमें मैं शामिल करूँगी टमाटर है मेरे पास तीन मीडियम साइज़ के, इनके छिलका मैंने उतार के रफली चॉप कर लिया, ये शामिल कर देंगे। ये देखिए चले गए। अब अच्छी तरह एक दफ़ा सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ये हो गया। अब मैं इसे ढक के रखूँगी कम से कम दो से तीन मिनट के लिए हल्की आंच पे, ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए तीन चार मिनट हो गए, अब चेक करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हाई फ्लेम करके इसे अच्छी तरह भूनेंगे और साथ साथ टमाटरों को भी मैश करते जाएंगे ताकि अच्छे से पेस्ट बन जाए इसका। अब साथ ही शामिल कर दूँगी मैं आधा कप के करीब अच्छी तरह फेंट के दही को। ये चली गई। अब दो तीन मिनट के लिए भूनेंगे इसे अच्छी तरह। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा सा हमारा सालन भुनता जा रहा है। अब इसमें मैं शामिल कर दूंगी चार, तीन से चार मीडियम साइज़ के मेरे पास आलू थे, उसके चार चार टुकड़े करके ये शामिल कर देंगे इसमें। ये चले गए। अब इसको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा सा हमारा सालन भुनता जा रहा है। मीडियम फ्लेम पे भी मैं भून रही हूँ इसको। अब साथ ही मैं शामिल कर दूंगी दो से तीन मेरे पास हरी मिर्चें हैं, ये शामिल करेंगे इसमें। ये देखें ये ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो आप शामिल करें, नहीं पसंद तो आप हटा भी सकते हैं इसको। ये डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स किया एक दफ़ा। अब मैं इसमें शामिल करूँगी दो गिलास के करीब पानी। ये देखें ये चला गया। आप अपने हिसाब से शामिल कर सकते हैं जितना आपने शोरबा रखना हो। दो गिलास इसमें बिल्कुल परफेक्ट रहेगा, पकने के बाद थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो ढक के मैं बारह से पंद्रह मिनट के लिए पकाऊंगी हाई फ्लेम पे इसे, ताकि अच्छे से हमारे चिकन और आलू पक जाएँ। तो ये देखिए माशाल्लाह से आलू और चिकन का सालन बहुत ही मज़ेदार से तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब मज़ीद खुशबू के लिए इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून पिसा गर्म मसाला, साथ ही दो से तीन टेबल स्पून बारीक कटा हरा धनिया। ये देखिए चला गया। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब मैं इसे ढक के रखूँगी दो तीन मिनट के लिए हल्की आंच पर, ताकि अच्छा से इसे दम आ जाए और साथ में अच्छी सी खुशबू आ जाए सालन में। तो दो तीन मिनट हो गए, चेक करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आ रही है और बहुत ही मज़े का हमारा चिकन आलू का सालन तैयार हो गया है। अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई किया करें। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। तो ये देखिए माशाल्लाह से लुकिंग वाइज बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और बहुत मज़ेदार सा हमारा चिकन आलू का सालन तैयार हुआ है। आप लोगों ने इसे ज़रूर ट्राई करना है। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी, मिलेंगे इंशाअल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।